तेलंगाना में पिता को आमरण अनशन पर जाता देख रो पड़ी बिटिया। बहुजन समाज पार्टी के नेता का यह इमोशनल वीडियो हो रहा है तेजी से वायरल। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं engineersneha और आप देख रहे हैं नेशनलचौपाल। बता दें कि तेलंगाना से बड़ी खबर है और तेलंगाना के बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष R S Praveenkumar, इनकी बेटी बड़े जोरों से रो रही है। यह वीडियो वायरल हो रहा है और इस वीडियो को लेकर कुछ ट्वीट भी सामने आ रहे हैं। बता दें कि यह वीडियो तब का है जब बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर R S Praveenkumar Telangana के अंदर बहुजन समाज पार्टी के कार्यालय में आमरण अनशन पर जा रहे थे और ऐसे में बिटिया जो है वो इमोशनल हो गई और यह वीडियो उस समय का है। बता दें कि वहां पर क्या मामला हुआ था। तेलंगाना के अंदर टीएसपीसीएस की एग्जाम के माध्यम से जिस प्रकार से पेपर लीक हुए तो बहुजन समाज पार्टी ने इस पर एक्शन लिया और संपूर्ण तेलंगाना के युवाओं के खातिर बहुजन समाज पार्टी ने आमरण अनशन करने का बड़ा ऐलान किया और बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वह स्वयं आमरण अनशन पर बैठे थे। उसके बाद जो है बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उनकी बेटी ने ये तमाम मामला देखा और वो इमोशनल हो गई और जोरों से रोने लगी। बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर R S Praveenkumar यह आईपीएस रह चुके हैं और इन्होंने ये आईपीएस रह चुके हैं, भारत के लिए उन्होंने पहले ही सेवा दे चुकी है, लेकिन पुलिस ने बहुत ही बर्बरता के साथ उनको इस आमरण अनशन से रोकने के लिए उन्हें बर्बरता के साथ उठाकर लेकर गई, उनकी गिरफ्तारी करवाई। इतना ही नहीं, लगातार 300 दिनों की बहुजन राज्याधिकार यात्रा को लेकर भी बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष चर्चाओं में शामिल रहे। कई दिनों से वो घर नहीं जाते हैं, घर नहीं लौटते हैं, कहीं पर भी खाना खाते हैं, कहीं पर भी रह जाते हैं। बिटिया ये तमाम चीजें कई दिनों से देख रही थी, लेकिन जब आमरण अनशन का मौका आया बिटिया अपने आप को रो रोक नहीं सकी और जो है वो मौके पर ही रोने लगी। कुछ लोगों ने इस तमाम चीजों को, इन तमाम घटना को अपने मोबाइल कैमरे में कैद किया और उसका वीडियो बनाया और ये वीडियो अब तेजी से वायरल हो रहा है। बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के जो नेता है उनके इस अनशन को लेकर यह जो वीडियो आ रहा है, जिस प्रकार से बेटी जो है अपनी भावनाओं को व्यक्त करती हुए नजर आ रही है। तो बहुजन आंदोलन में तमाम जो तमाम महापुरुषों का अगर हम आंदोलन देखें या फिर जिन जिन लोगों ने इस सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट के लिए अपना योगदान दिया है, उन तमाम लोगों को इस प्रकार का कई बार सामना करना पड़ता है। परिवार परिवार की तरफ से इस प्रकार की घटनाओं का सामना करना पड़ता है, परिवार इमोशनल हो जाता है, लेकिन फिर भी जो नेता है वो लगातार काम करते रहते हैं। जो महापुरुषों के महापुरुष है उन्होंने भी लगातार काम किया, उन्होंने भी चिंता नहीं की और और वो अपने उद्देश्य से नहीं भटके। और यही एक यही बहुजन समाज पार्टी के नेता R S Praveenkumar इनकी तरफ से भी देखने को मिला है। उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी बेटी को हैंडल किया है और उसके बाद उन्होंने एक ट्वीट भी किया और उस ट्वीट के माध्यम से उन्होंने अपने बेटी से कहा है कि कल मैं आमरण अनशन पर जाने के निर्णय से मेरी बेटी बहुत भावुक हो गई थी, लेकिन मैंने उन्हें दिलासा दे दिया है। मैंने उनसे कहा है कि तेलंगाना में उनके जैसी लाखों ऐसी बेटियां हैं और बेटे हैं जिनके भविष्य के लिए मुझे लड़ना है और मैं लड़ रहा हूं। उन्होंने अपने बेटी को यह समझाया कि मैं सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं लड़ रहा, बल्कि मैं तुम्हारी तरह अन्य जो बेटे और बेटियां हैं जो तेलंगाना के अंदर अपने भविष्य को निर्माण करने के लिए काम कर रहे हैं, भविष्य को निर्माण करने के लिए लड़ रहे हैं, उन लोगों के लिए मैं काम कर रहा हूं। और इस प्रकार से उन्होंने अपने बेटी को दिलासा दिया। साथियों, पूरे इस ट्वीट के माध्यम से, इस घटना के माध्यम से हम आपको यह बताना चाहते हैं कि बहुजन समाज के अंदर अपने आप में आइडियल, अपने आप में आदर्श निर्माण करने वाले और भी लोग हैं। उन लोगों तक हम पहुंच नहीं पा रहे हैं, जिन लोगों तक हम पहुंच रहे हैं उनकी कहानी आप तक पहुंचा रहे हैं। आप इस संदर्भ में क्या सोचते हैं, क्या देखते हैं, कैसे देखते हैं इस घटना को, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहे the thing पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।